नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं हिंद भारत। भारत जैसे विशाल देश की सबसे प्यारी बात यह है कि यहाँ सब मजहब के लोग एक साथ रहते हैं। सभी मजहब के लोग एक दूसरे के धर्मों का आदर और सम्मान भी करते हैं। भारत में आपसी भाईचारे की मिसाल हमेशा देखने को मिलती है, चाहे वो दिवाली हो या फिर ईद। सभी मिलजुल कर एक साथ सेलिब्रेट करते हैं, यहाँ तक कि एक दूसरे के सुख दुख में भी साझा करते हैं। लेकिन ये चंद लोग कौन हैं जो हिंदू मुस्लिम करके आपसी भाईचारे को ख़त्म करना चाहते हैं? आखिर इस नफरत की दीवार के पीछे की वजह क्या है? आपको बता दें कि Kanpur से एक मामला सामने आया है। कुछ अतिवादी लोगों ने सरेआम एक मुस्लिम रिक्शे वाले को पीटते हुए Jai Shri Ram के नारे लगवाएं और सड़क पर उसका जुलूस निकाला। एक छोटे से झगड़े की वजह से धर्म को अपना हथियार बना लें, क्या हम मानसिक रूप से इतने कमज़ोर हो चुके हैं? धर्म कभी ऐसा करने की इजाज़त हरगिज़ नहीं देगा। क्या हम इंसानियत का पाठ भूल गए हैं? मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि मासूम बच्ची अपने पिता को पिटते देख बचाने के लिए पिता से लिपट कर रोती रही, लेकिन इंसानियत के इन दुश्मनों को बिल्कुल भी रहम नहीं आया। पुलिस के सामने पिटते रहे। देखिए रिपोर्ट और आपको ये भी बताएंगे कि क्या है ये पूरा मामला। देश में धर्मांतरण की कई मामले सामने आते रहते हैं और पुलिस भी इन मामलों को लेकर सख्ती करती हुई नजर आती है। हालांकि कुछ लोग धर्मांतरण के नाम पर निर्दोष लोगों को पीटते हैं। ऐसा ही एक मामला उत्तर प्रदेश के Kanpur में हुआ। यहां पर धर्मांतरण के नाम पर कुछ लोगों ने एक ई रिक्शा चालक को पीटा। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह बच्ची अपने पिता से लिपट कर रो रही है और दया की भीख मांग रही है। इस मामले का वीडियो भी शहर में वायरल हुआ और आरोपियों को गिरफ्तारी की मांग उठने लगी। फिर पुलिस ने इस घटना में कार्रवाई करते हुए विश्व हिंदू परिषद के नगर मंत्री अमन गुप्ता सहित तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया था। वहीं इन आरोपियों की गिरफ्तारी के विरोध में विहिप और बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने डीसीपी साउथ के दफ्तर का घेराव किया। इसके साथ ही उन्होंने हंगामा करते हुए विहिप मंत्री अमन गुप्ता को छोड़ने की मांग की। हंगामा कर रहे कार्यकर्ताओं से एडीसीपी डॉक्टर अनिल कुमार ने उनसे बात भी की। बता दें कि धर्मांतरण के आरोप में ई रिक्शा चालक की पिटाई की वीडियो वायरल हुई थी। वायरल हुए इस वीडियो में अफसार नाम के युवक को भीड़ जमकर पीट रही है। जब भीड़ उसे पीट रही थी तो अफसार की मासूम बेटी बिलख बिलख के उसे बचाने की गुहार लगा रही थी। इस मामले में पुलिस ने बजरंग दल कार्यकर्ता अजय बैंड वाला, डॉन केशु और रमेश समेत पंद्रह लोगों के खिलाफ बलवा मारपीट, धमकी की धारा में एफआईआर दर्ज कर ली थी। इसके साथ ही फिर पुलिस ने आरोपित अजय उर्फ राजेश बैंडवाला, विहिप नगर मंत्री अमन गुप्ता और राहुल कुमार को गिरफ्तार कर लिया था। Kanpur के बर्रा में बजरंग दल कार्यकर्ताओं के हाथों पिट रहे एक युवक का वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने 15 लोगों पर केस दर्ज कर लिया है। वायरल वीडियो में पिटाई के बीच युवक से लिपटी सात साल की बेटी रोते बिलखते नहीं पीटने और छोड़ देने की गुहार लगा रही है, लेकिन उसका कोई असर नहीं हुआ। आखिरकार जब पुलिस पहुंची तो युवक की जान बची। बजरंग दल के कार्यकर्ता पुलिस हिरासत में भी युवक पर हाथ चलाते रहे और बच्ची रोती रही। बताया जा रहा है कि बर्रा में एक लड़की से छेड़छाड़ और धर्मांतरण का दबाव बनाने के आरोप में तीन भाइयों पर केस दर्ज किया गया था। आरोप है कि आरोपी परिवार शिकायत करने वाले परिवार को लगातार धमका रहा था। इसी मामले में पुलिस कार्रवाई की मांग को लेकर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं और विधायक महेश त्रिवेदी के बेटे शुभम ने रामगोपाल चौराहे पर प्रदर्शन और नारेबाजी की। कार्यकर्ताओं के रोकने के बाद भी प्रदर्शन किया और आरोपियों के घर से एक युवक अफसार अहमद को पकड़ लिया और उसकी पिटाई कर दी। पुलिस ने किसी तरह युवक को छुड़ाकर थाना लाया, लेकिन बाद में पुलिस ने उसे रिहा कर दिया क्योंकि उसके खिलाफ कोई आरोप नहीं था। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए हिंद भारत।
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हमारा channel Hind Bharat. Like, share and subscribe करना ना भूलें।